असलाम उलाइकूम, हेलो एफ्रीवन, वेलकम टू दे चैनल, आज हम ऑथेंटिक मटन काबुली प्लॉग की रेसिपी शेयर कर रहे हैं, आई होप आप लोगों को पसंद आए, चलिए इसे बनाते हैं, इसके लिए हम ये आदा किलो मटन लिये हैं, मटन को अच्छे से धो कर, सिफ नमक डाल कर ही हमें बॉइल करके लेना है कुकर में, और दूसरे साइड हम ये आदा किलो बासमती राइस अच्छे से धो कर भीगो के रखे हैं, मटन को कुकर में बॉइल करना है, सिफ नमक डाल कर ही बॉइल करना है, और इसमें पानी थोड़ा हम ज़्यादा डाल के क्योंकि यह पानी हमें चावल में इस्तेमाल करना है यह कनी की तरह और कोई दुसरी करब मसालेओं नहीं दालना है और यह 50 गिराम काले किश्मिश लेना है और यह एक बाउल गाजर को इस तरह से खीज कर लेना है और एक चमच अद्रक लेसन का पेस्ट लेना है एक चमच धन और एक चिकन क्यूब लेना है, यह मैगी का चिकन क्यूब है, एक चमच हरी मिर्ची का पेस्ट लेना है, बस यह बहुत कम मसालों में बनते हैं, और यह चावल हम आदा गंटा बेले भिगू के लिए है, एक बरतन लेना है, और ग्यास हमारा मीडियम हाइफ लेम पे है, और य और प्यास को बहुत ज्यादा लाल नहीं करना है, थोड़ा सा ही फ्राइ करके लेना है, यह देखिए इस तरह से, यह काबूल की ऑथेंटिक मटन प्लाव रेसिपी है, इसमें बहुत ज्यादा मसाले नहीं डलते हैं, हमारे यहां पे जब हम प्लाव बनाते हैं, तो बहुत सारे मसाले डालते हैं, दही, टमाटरो, और इसमें एक चमच अद्रकलेसोन का पेस्ट डालेंगे, बहुत कम मसालों में बहुत ही टेस्टी प्लाव बनके तयार हुआ था, बहुत ज्यादा स्पाइसी नहीं होता है यह, बच्चे भी शौक से खा लेते हैं, यह देखिए अ चमच हरी मिर्ची डालेंगे, मिर्च और नमकाप अपने टेस्ट के हिसाथ से डालेंगे, यह हमारी मिर्च बहुत ज्यादा तीखी थी, इसलिए हम एक चमच ही डालेंगे, और थोड़ा सा भून लेंगे, मटन डालेंगे, मटन हमारा 90 परसंट तर अच्छे से कल गया था, मटन डाल कर एक मिनट तक ढून लेंगे, और इसी में मैगी का चिकन क्यूब मसाला भी ऐड़ कर देंगे, इसे बहुत ही अत्यादा ज़िए, और एक चमच धनिया पाउडर और आधा चमच नमक हम इसमें डाले हैं, नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, क्यूंके मैगी के चिकन क्यूब में नमक ज़्यादा होता है, और मटन बॉइल करने वक्त भी हम उसमें थोड़ा सा नमक डाले थे, इसलिए आप अपने हि जादेदे हो और आप से दाले हैं, यह देखिए अभी हम चिकन क्यूब भी डालकर थोड़ा सा भून लेंगे इसके बाद यखनी का यखनी डालेंगे, मतन थोड़ा सा भून दया है, मतन को कम से कम आप एक दो मिनट तक भून लीजिए अच्छे से, इसके बाद आप मतन का यखनी को दाल ये पानी भी डालें दो कप चावल इसलिए हम इसमें go 3.5 तिन कप पानी डालें और इसको बॉइल होने के लिए एक साइड रख देंगे और दुसरे साइड हम एक पैन लेंगे पैन में एक चमस तेल डालेंगे तेल दोड़ा सा गरम होने के बार उड़ाजर को किशमिष कर लिये थे वह डालेंगे और किशमिष और गाजर आट और एक चमच शकर भी इसी में डाल देंगे जब तक शकर पूरी घुल जाए उस टाइम तक हमें इसे पकाना है यह देखे शकर किशमिष और गाजर अच्छे से पक रहे हैं अब इसमें हम आदा चमच तक से रख दीजिए आप साइट आज हम थोड़ा डिफरेंट टाइप का ये प्लाव बनाये थे तो घर में सब को पसंद आया था और ये देखिए अब इसमें हम चावल एड़ करेंगे पानी में बॉइल आ गया था और अच्छे से मिस कर लिजिए और मेडिया फ्लेम पर पक रहे हैं पानी का पानी पूरा सूपने के बाद हम इस पर जो गाजर किश्मिश को फ्राय करके रखेते वो डालेंगे और दम पे रख देंगे पांच मिनट का ये देखिए बहुत ही टेस्टी काबुली मटन पलाव बनके तयार हुआ था और बहुत ही जटपट बना था ये आई होप आप लोगों को आज की हमारी रेसीपी पसंद आये तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू